Subscribe कीजिए Technical guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों Xiaomi ने इंडिया में लॉन्च कर दिया है अपना एक नया फोन जो कि है Xiaomi Redmi four और आज मैं आपसे इस वीडियो में इसी फोन की unboxing करने वाला हूं। देखते हैं कि बॉक्स कंटेंट्स क्या हैं। मैं आपसे शेयर करूंगा अपने ओपिनियंस इस Redmi four के बारे में और आपके लिए एक छोटा सा सरप्राइज अगर आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये है Redmi four का बॉक्स। आपको सामने हल्का सा ऐसे four लिखा हुआ दिखता है, साइड में लिखा है Redmi four, इधर भी लिखा है Redmi four। पीछे आपको मिलती हैं कुछ और डिटेल्स इस फोन के बारे में। ये जो पर्टिकुलर वर्जन दोस्तों है ये है three G B RAM thirty two G B storage का। इसके आपको दो अलग अलग वेरिएंट्स और मिलते हैं। एक है दो G B RAM सोलह जी बी स्टोरेज जो आपको मिलता है छह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का। ये जो है दोस्तों three G B RAM thirty two G B storage ये आपको मिलता है आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का। और एक और वर्जन आता है जहां पर आपको मिलती है चार जी बी की रैम सिक्सटी फोर जी बी की स्टोरेज, वो है दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का, जो कि थोड़ा सा ओवर प्राइस्ड है मेरे ओपिनियन में, लेकिन ये एक परफेक्ट वैल्यू डील हो सकती है। अब चेक करते हैं बॉक्स कंटेंट्स क्या है। आपको यहाँ पीछे कुछ और डिटेल्स मिलती है जैसे कि स्पेक्स वगैरह क्या है। तो स्नैपड्रैगन का फोर थर्टी फाइव प्रोसेसर है, thirteen M P camera, five M P front camera वगैरह वगैरह। तो चलिए करते हैं इसकी unboxing. मेरे पास में एक बहुत ही एक कमाल का नाइफ है <laughs> और इससे मैं unboxing करने वाला हूँ अपने होटल रूम में। इसको हमने निकाला और श्रिंक रैप के नीचे एक और सील भी है I believe. Okay okay, तो इस सील को यहाँ पे ब्रेक करते हैं हम एंड देखते हैं कि बॉक्स कंटेंट्स क्या हैं। ओके, तो डन। एंड ये है Redmi four। Okay, and ये जो है फ्रेंड्स ये है ब्लैक कलर यूनिट। तो ये कंप्लीट ऑल ब्लैक डिजाइन है इस फोन का। एंड एक अच्छी बात जो मुझे लगी, Xiaomi ने शायद एक पॉजिटिव फीडबैक लिया है कि आपको इस फोन में सामने गोरिल्ला ग्लास मिलता है। अब वो एग्जैक्टली कौन सा है वो हमें नहीं पता, लेकिन आपको मिलता है गोरिल्ला ग्लास। और सामने है ये फाइव इंचेस का डिस्प्ले जो कि two point five D glass से बना है। जो डिजाइन है वो थोड़े से एजेस यहाँ पे कर्व्ड है, तो एक अच्छा आपको कंट्रोल मिलता है फोन का ऑल अराउंड। और ये है बैक साइड जो है कंप्लीटली ब्लैक। फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है वो मैंडेटरी है इस बार तीनों ही मॉडल्स के लिए, तो ऐसा नहीं है कि आपको सात हज़ार वाले में नहीं मिलेगा, ये आपको तीनों मॉडल्स में मिलेगा। तो सात हज़ार में फोर थर्टी फाइव के साथ में जो कंप्लीट प्रोपोजिशन है वो मेरे ख्याल से काफी अच्छा बन जाता है। एंड बाकी चेक करेंगे फोन को तो मालूम चलेगा कि इसमें क्या अच्छा है क्या नहीं है। आपको यहाँ मिलती है कुछ नॉर्मल गाइड्स। उसके अलावा ये है एक चार्जिंग केबल। जो पावर अडेप्टर है दोस्तों उसकी जो रेटिंग है वो है फाइव वोल्ट्स टू एम्पियर, तो ये एक स्टैंडर्ड है, मतलब ओके बैटरी जो है वो चार हज़ार एक सौ एम एच की है और Xiaomi typical यही प्रोवाइड करता है साथ में। तो ये हो गया आपका पावर अडेप्टर। और ये है बेसिकली एक सिम इजेक्टर टूल, क्योंकि आपको इस फोन में मिलता है एक हाइब्रिड सिम स्लॉट। मैं आपको अगर दिखाता हूँ यहाँ पे, तो ये है इस फोन का एक सिम स्लॉट, जहां पे आप दो सिम कार्ड्स या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड अटैच कर सकते हैं। फोन के एक बार जल्दी से बूट करता हूं और एक बार स्किप करते हैं सभी सेटअप प्रोसेस को और देखते हैं कि फोन का जो यू आई है वो क्या है, एंड्रॉइड वर्जन कौन सा है, और बाद में बात करेंगे इस फोन के बारे में थोड़ी सी और डिटेल्स में। दोस्तों ये मैंने इस फोन को क्विकली एकदम सेटअप कर लिया है। चलते हैं सेटिंग्स में, देखते हैं कि एंड्रॉइड वर्जन कौन सा है। तो यहाँ पे आपको ये फोन चलता हुआ मिलेगा एंड्रॉइड मार्शमेलो के ऊपर, जो M I U I का वर्जन है वो eight point two. Security patch है वो है मार्च के महीने का। I hope Xiaomi इसको अपडेट करेगा नूगट में। और जहां तक बात है इस फोन के डिजाइन की, तो यहां पे आपको सामने तो मिल रहा है फाइव इंचेस का एक H D I P S display, नीचे आपको मिलते हैं तीन बटन्स नेविगेशन के लिए। उसके अलावा यहां पे दोस्तों आपको मिलता है माइक्रो यू एस बी पोर्ट, और उसके अलावा एक वेंट है माइक के लिए, एक है स्पीकर के लिए, एक साइड में आपको मिलता है पावर लॉक अनलॉक बटन। उसके अलावा ऊपर की तरफ जो है Xiaomi का फेवरेट I R blaster और एक आपका three point five M M का हेडफोन जैक। उसके अलावा इस तरफ कुछ भी नहीं है सिवाय सिम कार्ड ट्रे के। और बैक साइड में आपको मिलता है यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर, ऊपर एक फ्लैश और थर्टीन मेगापिक्सल का कैमरा, एंड that's it. तो ये एक डिजाइन वाइज मुझे फोन दोस्तों बेटर लग रहा है। ये जो फोन मैं यूज कर रहा हूँ एक और जो है Xiaomi का चाइना में मिलने वाला Redmi four, ये इंडिया में नहीं आया है। जो इंडिया में ये वाला फोन आया है ये चाइना में मिलता है Redmi four X के नाम से। तो बेसिकली मुझे ये थोड़ा सा होल्ड करने में बेटर लग रहा है और एक काफी अच्छा प्रोपोजिशन हो सकता है उन यूजर्स के लिए जो एक बैलेंस्ड फोन चेक कर रहे हैं कुछ सात आठ नौ हजार रुपए की रेंज में। तो सात हजार में जिसका वर्जन है वो भी काफी कमाल का है, नौ हजार वाला है वो भी काफी कमाल का है। ग्यारह हज़ार वाला जो है वो मैं स्ट्रांगली रिकमेंड नहीं करता हूं यार, because ये मतलब एक ऐसा फोन नहीं है कि आपको फोर थर्टी फाइव मिले ग्यारह हज़ार में तो आप उसको पसंद करेंगे। लेकिन हाँ, सात और नौ हज़ार में काफ़ी बैलेंस लगता है। बाकी मैं आपको बताऊंगा इसको चेक करने के बाद में। यहाँ पे अच्छी बात यह है कि जो बैटरी है वो एज ऑलवेज काफ़ी अच्छी है, चार हज़ार एक सौ एम एच की। और इस बार Xiaomi ने एक इंप्रूवमेंट किया है कि जो सामने डिस्प्ले है उसमें यूज़ किया है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास। वर्जन कौन सा है वो नहीं मालूम, लेकिन एटलीस्ट क्लियरली मेंशन किया है कि इस फोन में गोरिल्ला ग्लास है, तो वो एक अच्छा फीडबैक है शायद मेरे ख्याल से जो Xiaomi ने लिया है हम सभी से। उसके अलावा आपको two point five D glass मिलता है एंड ओवरऑल एक स्नैपी फोन होने वाला है। आपको Adreno का five zero five G P U यहाँ पे मिलेगा, स्नैपड्रैगन फोर थर्टी फाइव का, तो आपको नॉर्मल शायद किसी भी काम में आप अगर गेम्स भी खेलेंगे तो कोई लैग वगैरह नजर नहीं आएगा। दोस्तों अब मैं बात करता हूं सरप्राइज की, इससे पहले कि आप बोर हो जाएं इस फोन के साथ में। तो यहां पे सरप्राइज ये है कि यहां पे जो फोन दोस्तों है इसका होने वाला है गिव अवे। आपको पार्टिसिपेट करने के लिए क्या करना है, सिर्फ एक काम करना है और वो है इस वीडियो के नीचे एक कमेंट करना है। सिर्फ एक कमेंट, एक से ज्यादा करेंगे तो हो जाएंगे डिस्क्वालीफाई। आप कुछ भी रैंडम कमेंट कर सकते हैं, आपके मन में क्या चल रहा है, आपको क्या पसंद है, क्या पसंद नहीं है, इस फोन में क्या अच्छा लगा, क्या अच्छा नहीं लगा, मेरे लिए कुछ मैसेज है, कमेंट है, कॉम्प्लीमेंट है, आपके मन की बात है, किसी पे गुस्सा है, किसी से प्यार है, कुछ भी आप नीचे एक कमेंट कर दीजिए। Subscribe करना चैनल को ऑप्शनल है, उसके अलावा इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ऑप्शनल है, लेकिन मुझे मालूम है कि आप सभी बहुत प्यार करते हैं तो वो सब चीजों को बोलने की जरूरत नहीं है। आपको फिलहाल के लिए सिर्फ एक कमेंट करना है और मैं दो वीक के बाद में रैंडमली कमेंट पिक करने के बाद में अनाउंस कर दूंगा गिव अवे का विनर अपने Facebook और Twitter प्रोफाइल्स के ऊपर, जहां पे आप में से कोई एक व्यूअर जीत जाएंगे इस Xiaomi के Redmi four smartphone को। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई सलाह सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक या शेयर नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी ही वीडियोज लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।